Well hello दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग एक इंटरेस्टिंग सा एप्लीकेशन के बारे में जानेंगे और इस एप्लीकेशन से हम अपने एंड्रॉयड डिवाइस को iPhone fourteen Pro and Pro Max की तरह बनाएंगे। मतलब ये एक जो इसका डिज़ाइन है ना, आइसलैंड, dynamic island, बिल्कुल उसी तरीके से हम अपने अभी नोटिफिकेशन बार को ऐसे क्रिएट करेंगे। मतलब एक जो नॉच स्टाइल आया है वो एक ओवल डिज़ाइन के साथ आईफोन फोर्टीन प्रो का, वैसे ही हम एंड्रॉयड में नोटिफिकेशन बार कैसे क्रिएट करेंगे। जैसे आप अभी आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो सेक्शन है ये आ, मतलब नॉर्मल है, ये पंच होल यहाँ पे कैमरा देखने को मिल रहा है। और आईफोन फोर्टीन में क्या है कि सेंसर को, कैमरे को हाइड करने के लिए, छिपाने के लिए एक ओवल डिज़ाइन दिया गया है जो डायनेमिक है बिल्कुल, मतलब बहुत इंटरेस्टिंग सा और अट्रैक्टिव है काफ़ी। तो वैसे ही हम एंड्रॉयड में कैसे क्रिएट करेंगे, इसके लिए मैं आपको एक एप्लीकेशन दिखाता हूँ और उस एप्लीकेशन से ही हम सारी चीज़ें करने वाले हैं। तो एक डायनेमिक स्पॉट एप्लीकेशन है, इस पर हम क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे मैं आपको डेमो दिखा दे रहा हूँ कि किस तरीके से आएगा। कुछ इस तरीके से यहाँ पे पैनल देखने को मिल रहा है, मतलब यहाँ पे भी एक ओवल शेप देखने को मिल रहा है जिसे आप कस्टमाइज़ कर सकते हो बहुत आसानी से। अगर मैं इसके पॉपअप सेटिंग्स पे जाऊँ और जाने के बाद अगर मैं यहाँ पे आ, इसके डायमेंशंस पे जो इसका पोजीशंस है या फिर अपीयरेंस है उसको हम चेंज कर सकते हैं। तो डायमेंशंस पे जाएंगे और जाने के बाद ये जो हॉरिजॉन्टल पोजीशन है इसको हम अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। हॉरिजॉन्टल मतलब क्या है कि अभी देखना आप, इसमें अगर हम इसको इस पर क्लिक करते हैं तो कितना पिक्सल तक वो लेफ़्ट या राइट ये जा रहा है, यानी one way one D motion होगा, या तो लेफ़्ट जाएगा तो राइट जाएगा। तो आप अपने कैमरे के हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जो इसका वर्टिकल पोजीशन है ये कितना ऊपर होना चाहिए, कितना नीचे होना चाहिए, उस तरीके से आप इसे कस्टमाइज़ कर सकते हो। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि अगर मैं कितना कहाँ तक हमें रखना है तो ये इस तरीके से आप चेंज कर सकते हो। तो मैं बिल्कुल कैमरे के सेंटर में इसको रखता हूँ, ओके। अगर यहाँ पे आप हॉरिजॉन्टल साइज़ की बात करें तो साइज़ किस तरीके से वेरी करेगा, इस पर अगर मैं ऐसे क्लिक करूँ तो कितना इसका डायमेंशन है वो चेंज हो रहा है, मतलब हॉरिजॉन्टल साइज़ कितना आपको बड़ा रखना है, कितना छोटा रखना है, तो उस हिसाब से आप इसे कस्टमाइज़ कर सकते हो आसानी से। प्लस यहाँ पे वर्टिकल साइज़ है, मतलब इसकी जो चौड़ाई है उसको आप घटा बढ़ा सकते हो अपने हिसाब से। आप देख पा रहे हो कुछ इस तरीके से हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, है ना। तो इस साइड में आपको अगर कोई भी आपके पास मैसेज भेज रहा है, जैसे व्हाट्सएप भेज रहा है, तो उसका यहाँ पे डी पी दिखेगा, प्लस यहाँ पे वो मैसेज आएगा कि मैसेज क्या है। तो स्पेशली चाहे कॉल्स का हो, चाहे आपका कोई अदर एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन हो या कुछ भी हो, कोई वीडियो प्ले कर रहे हो, तब भी वहाँ पे ऐसे जो जेस्चर वगैरह है वो मतलब इसका, हाँ जो जेस्चर है वो बनता है, वैसे ही बनेगा यहाँ पे भी।
तो इस तरीके से इसके डायमेंशन को आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अपीयरेंस में इसके जो आइकन्स वगैरह है उसमें हम चेंजेस कर सकते हैं अपने हिसाब से, क्या हमें आइकन रखना है, मतलब यूज़ कॉन्टैक्ट और कवर इमेजेस, जैसा कि मैंने बताया कि उसका प्रोफाइल पिक्चर दिखेगा और मैसेज दिखेगा क्या है। और यहाँ पे स्मॉल नोटिफिकेशन आइकन, मतलब यहाँ इसका ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बाकी इसमें और भी फीचर्स हैं जो बिल्कुल डिट्टो आईफोन की तरह ही जो उसका जो dynamic island notification panel है उसी की तरह बिल्कुल दिखेगा। और उसके लिए आपको इस एप्लीकेशन को परचेज़ करना पड़ेगा, उस हिसाब से आप इसे और बेहतर तरीके से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। लेकिन फ्री वर्जन में फ्री वर्जन में आपको कुछ ऐसे ही हमें देखने को मिलेगा बिल्कुल। तो इसे कैसे आप कैसे अपने फ़ोन में सेट करोगे, तो पहले मैं क्या करता हूँ, इसे अनइंस्टॉल कर देता हूँ। और ये है डायनामिक स्पॉट एप्लीकेशन, याद रखना, इसे पहले मैं अनइंस्टॉल कर ले रहा हूँ, ठीक है। अनइंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको प्ले स्टोर पे जाना होगा और जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लो डायनामिक स्पॉट। उसके बाद से फिर आपको यहाँ पे इसे इंस्टॉल कर लेना है। अब क्या करता हूँ, मैं इसे ओपन पे क्लिक कर रहा हूँ कर रहा हूँ तो अभी आप देख पा रहे हो कि ये जो डायनामिक स्पॉट एप्लीकेशन है यहाँ पे ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, अभी इसमें चार्जेस नहीं है क्योंकि ये मैं ट्रायल वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि ये जितने भी परमिशन हैं इसको सबको जो क्रॉस बना हुआ है सबको हमें अलाउ करना होगा। तो मैं सेलेक्ट एप्लीकेशन की पे क्लिक करूँ तो जितने भी एप्लीकेशन जिनका नोटिफिकेशन मैं चाहता हूँ वो सभी नोटिफिकेशन हमें यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो जितने भी एप्लीकेशन हैं आपके फ़ोन में, तो आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर लो कि कितना एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन आपको इस तरीके के डायनामिक मोड में चाहिए। तो मैं ऑल पे क्लिक कर दे रहा हूँ। फिर हम इसे बैक पे चले जाएंगे। फिर यहाँ पे नोटिफिकेशन एक्सेस पे आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि ये जो हमारा डायनामिक स्पॉट है इस पर हम अलाउ कर लेंगे, अलाउ पे क्लिक कर लेंगे। फिर यहाँ पे ड्रॉ ऑन स्क्रीन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे। हमें यहाँ पे जो इंस्टॉल ऐप्स है इस पर हमें क्लिक करना है। फिर यहाँ पे डायनामिक स्पॉट है, इस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमें इसे अलाउ कर लेना है, ऑन कर लेना है। फिर हम इसे डन पे क्लिक कर लेंगे। अब क्या है कि हमारा यहाँ पे एप्लीकेशन ओपन हो गया। हम इसे ट्रायल मोड पे देखें अगर तो हमें इस तरीके से देखने को मिल रहा है। अभी छोटा है, हॉरिजॉन्टल जो इसकी डायमेंशन है छोटी है, इसको सही करना है तो यहाँ पे नोटिफिकेशन सबने अलाउ कर लिया है। फिर यहाँ पे पॉपअप सेटिंग पे आप जाएंगे, जाने के बाद डायमेंशंस पे क्लिक करेंगे, जैसा मैंने बताया उस तरीके से आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से। और बहुत इंटरेस्टिंग सा मतलब हमें यहाँ पे चीज़ें देखने को मिलती हैं। अब मैं ट्रायल बेसिस पे एक मैसेज भेजूँ, फिर देखता हूँ हमें कैसा देखने को मिलता है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, व्हाट्सएप पे व्हाट्सएप पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं खुद ही को एक मैसेज भेजता हूँ, हाय।
ये देखिए इधर प्रोफाइल पिक्चर आ रहा है और इधर आपका व्हाट्सएप आ रहा है, नीचे हमारा मैसेज भी देखने को मिल रहा है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग सा लुक हमें देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से आप अपने एंड्रॉयड के कैमरे को जो पोर्शन है उसको आप as a notification panel use कर सकते हो, जैसे आईफोन फोर्टीन प्रो मैक्स में दिखता है। तो कैसा लगा वीडियो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इस एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से क्लिक करके इसे अपने फ़ोन में सेटअप कर सकते हो इस वीडियो के थ्रू, जैसा मैंने बताया। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।